हेलो दोस्तों, बहुत लोगों को ledger balance के रिलेटेड जो है transaction bills के बारे में, चार्जेस के बारे में और अमाउंट रिसीव्ड, अमाउंट विड्रॉल, ये इससे जो है बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि ये है क्या, या क्या ये अपने को कोई चार्जेस लग रहे हैं, या फिर हमको ये डर लगता है कि ये अगर ये चार्जेस हैं तो इतना ज़्यादा लग रहा है, हमको डर लगने लगता है। तो आप लोगों में से भी बहुत लोगों की यही प्रॉब्लम है शायद, इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हो। तो आपको बेफिक्र रहिए, आप इसमें डिटेल्स में पूरा ए टू जेड समझ जाएंगे। अगर समझ में फिर भी नहीं आता है तो इसके वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दीजिए, जिसका रिप्लाई हम डेफिनेटली देने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्टार्टिंग में यहाँ पर आपको कुछ पैसा अपने को देख रहे हैं इलेवन थाउजेंड थर्टी रुपीज़ दिख रहा है, तो इसको यहाँ पर अभी फ़िलहाल छोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अमाउंट transaction बिल में क्या हो रहा है, ये टू नाइन्टी सिक्स जो है प्लस में है। तो ये हो सकता है मैंने कोई ट्रेड किया है जिसमें मेरे को प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है, या फिर मैं कुछ सेल किया है तो इसमें मेरे को कुछ तरह से प्रॉफिट हुआ है। तो ये क्या होते हैं, ये इसके साथ जो है ऐड हो जाएंगे। इलेवन थाउजेंड थर्टी में से टू नाइन्टी सिक्स ऐड करते हैं तो कितना होगा, eleven thousand three hundred twenty six rupees होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको डाउट है तो आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। सो then इसके बाद यहाँ पर तो हो गया, अब इसमें eleven thousand three hundred thirty six rupees जो है मेरा अभी है। इसमें से क्या हो रहा है, अब अमाउंट विड्रॉ कर रहा हूँ, मैं अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, डीमेट अकाउंट से बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर रहा हूँ। तो अब इसमें कितना बचेंगे, इलेवन थाउजेंड थर्टी वन रुपीज़ बाकी इसमें बचे रहेंगे, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है यहाँ पर पैसा कितना, ये चार्जेस लगे, मैंने कोई ट्रेड किया होगा जिसके लिए charges for selling, transfer charges from demat account, यानी कि ये मेरे पर चार्ज लगे हैं फोर्टी सेवन रुपीज़। तो इसमें eleven thousand thirty one rupees में अगर ये चार्जेस माइनस होते हैं तो जो बाकी रहता है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। Then इसके बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शंस बिल देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पर माइनस में है, ठीक। ये ट्रांजैक्शंस बिल में जो है मैंने कोई ऑप्शन ट्रेड किया होगा, ठीक है, तो ऑप्शन ट्रेड में मेरे को पंद्रह सौ तीन रुपया लॉस हो गया। अब इसमें से इस ten thousand nine hundred eighty six में इसको माइनस करेंगे तो जो बाकी रहेगा ये यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। Then इसके बाद यहाँ पर अमाउंट रिसीव्ड फाइव रुपीज़ देखने को मिल रहा है। तो ये मैंने बैंक अकाउंट से डीमेट अकाउंट में पाँच रुपया ऐड किया, जिससे यहाँ पर ये ऐड हो गया। तो फोर हंड्रेड नाइन एट्टी था तो यहाँ पर nine thousand four hundred eighty five हो गए।
ठीक है। देन उसके बाद मैंने इस पैसों को यूज करके five thousand four hundred sixty one rupees use करके मैंने क्या किया, होल्डिंग यानी कि डिलीवरी में कोई शेयर्स बाय किए हैं, ठीक है। तो मैंने शेयर्स बाय किए हैं मतलब मेरे funds में से पैसा कट रहा है और उसके बदले मेरे को शेयर्स मिल रहे हैं, लेकिन पैसा तो मेरे यहाँ से कट जा रहा है ना, इसीलिए यहाँ पर माइनस दिखा रहा है। यहाँ पर कोई चार्जेस नहीं है, कोई डरने की बात नहीं है, बल्कि आपने कोई बाय किया है तो आपको पैसा देना पड़ रहा है उस शेयर्स के बदले। अगर आप दुकान जाते हो दस रुपया का कुछ खरीदते हो तो दस रुपया आपके जेब से जा रहा है ना, तो आपके बाद उसके बदले आपको कुछ सामान भी तो मिल रहा है। इसी तरह जो है यहाँ पर इसमें से पैसा जो है ये कट जा रहा है, बट आपको शेयर्स मिल रहे हैं। इसके बाद ये nine thousand four hundred eighty five में से ये जो है बाकी बचा हुआ है, ठीक है। देन उसके बाद मैंने कुछ और होल्डिंग्स में बाई किया, यानी कि डिलीवरी में और शेयर्स बाई किए हैं, जो कि five thousand one thirty seven rupees मैंने बाई किया। लेकिन मेरे होल्डिंग में तो यानी कि मेरे funds में तो सिर्फ four thousand twenty four ही रुपीज़ अवेलेबल है, यानी कि मेरे पास तो पैसा कम है लेकिन मैं बाई ज़्यादा का खरीद रहा हूँ। यानी कि इसमें हो क्या रहा है ये देख लीजिए, मैं मार्जिन यूज करके इसको जो है बाई किया हूँ। मार्जिन यूज करने में क्या होता है, जब भी कोई आप होल्डिंग में यानी कि डिलीवरी में कोई शेयर्स बाई करते हो तो जैसे आप देखेंगे, वेट ए सेकंड, तो यहाँ पर मैंने कोई शेयर्स डिलीवरी में बाई किया हुआ हूँ तो उसके अगेंस्ट जो है ब्रोकर क्या करते हैं, अपने को लोन प्रोवाइड करते हैं, लोन की तरह, ठीक है। आप इस पैसों को यूज करके कोई भी स्टॉक बाय कर सकते हैं। लेकिन अभी देखिए मेरे funds में कितना है, चार हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपया ही बाकी है, बट यहाँ पर अवेलेबल जो है मेरे को अभी इस इतना पैसों को मैं यूज करके ट्रेड कर सकता हूँ। तो वो कौन सा है, तो यहाँ पर funds और होल्डिंग दोनों मिला के मैं इन दोनों को पैसों को यूज कर सकता हूँ। ये तो मेरा पैसा है, लेकिन ये ब्रोकर का पैसा है जो कि लोन में दे रहा है। अगर आप इसको यूज करते हो तो उसके अगेंस्ट आपको इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता है, ठीक है। तो अभी इसको रहने दीजिए, ठीक है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये माइनस हो गया, ठीक है। अब मैंने चार हज़ार चौबीस रुपया का मेरे पास था, मैंने खरीदा इतना का, तो अब मेरे अकाउंट funds में कितना है, minus eleven hundred twelve rupees minus में हो गया, ठीक है। देन उसके बाद मैं ऑप्शन ट्रेडिंग किया था, जिसके वजह से क्या हुआ, मेरे को माइनस सेवेंटी रुपीज़ दिख रहा है, जो कि चार्जेस लगे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर ऐड हो गया, माइनस माइनस कितना होता है, ये ग्यारह सौ बारह रुपया मेरे पास ऑलरेडी लॉस था और लॉस सत्तर रुपया हो गया, तो ये लॉस भी इसमें ऐड हो गया, ठीक है। Eleven hundred eighty three rupees मेरे को लॉस चल रहा है, ठीक। देन उसके बाद मैंने जो डिलीवरी में कोई शेयर्स बाय किए थे, ठीक है, ये कभी भी मैंने बाय किया था, इसको मैंने सेल कर दिया। तो अब मैंने सेल किया कितना, क्या किया, thirty sixty three seventy nine, यानी कि छः हज़ार तीन सौ उन्यासी रुपया का मैंने इसको सेल कर दिया। अब इसमें मेरे को यहाँ पर कितना बचा है, five thousand one ninety five rupees बाकी है। हाँ, यह कैसा हुआ, मैंने तो Sixty six thousand three hundred seventy nine का बेचा, लेकिन यहाँ पर मेरे को पैसा कितना बाकी है, सिर्फ और सिर्फ five thousand one ninety five. तो ये कैसे हुआ? तो यहाँ पर माइनस भी तो है, जो माइनस है उसको इसमें से माइनस कर दो, जो बाकी बचा ये मेरा पैसा पॉजिटिव है। तो यहाँ पर one sorry five thousand one ninety five जो रुपीस है अभी मेरे funds में अवेलेबल होना चाहिए, जो कि अभी हम आपको प्रूव भी दिखाएंगे। तो यहाँ पर तो five five thousand one ninety five होना था, लेकिन यहाँ तो four thousand four eighty sorry four thousand four forty eighty rupees है। तो यहाँ पर ये कैसे क्यों मैं इसके लिए जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है यूज्ड मार्जिन, जिसमें से अनसेटल्ड बैलेंस है, यानी कि यहाँ पर अब देखिए इसमें से माइनस कर दीजिए 845, तो आपको देखने को मिलेगा कितना, आप खुद ही देखोगे, ठीक है। तो यहाँ पर 11 हो गया, 11 में से तो इसको इसमें ऐड करेंगे तो ऑलमोस्ट जो है 5195 के आसपास है, या फिर इसके ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि मेरे यहाँ और भी कुछ रीज़न है जो कि मैंने अभी इसमें कुछ कुछ पूरा डिटेल्स में यहाँ नहीं बताया। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये किस चीज़ का transaction bills है, ठीक है। ट्रांजैक्शन बिल से डरना नहीं है, अगर माइनस में है तो आप जो है ये सोच लीजिए, अगर आप कोई स्टॉक को डिलीवरी में बाई किए हो तो वो माइनस में दिखा रहा है, तो उसके लिए कोई डरने की बात नहीं। चार्जेस इतने ज़्यादा भी नहीं लगते, तो कि ये सिर्फ चार्जेस ये है जो कि ब्रोकरेज चार्जेस लगे हैं, ठीक है। तो ये जो बाकी ये जितने भी माइनस में या तो मेरे लॉस हुआ है या तो मैंने कोई डिलीवरी में शेयर्स बाय किए हैं, तो ये इतना ही है, ठीक है। अगर आपको समझ आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो कमेंट करके हमें बता सकते हैं। सो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So be careful, be safe, bye bye, take care.